नमस्कार दोस्तों, Edupharmacy चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लोफर्ट मैक्स टैबलेट के बारे में। तो चलिए वीडियो हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस दवा के कंटेंट से। तो दोस्तों हम जल्दी जल्दी इसके कंटेंट कवर करने की कोशिश करेंगे। पहला है clomiphene citrate 25 mg, coenzyme Q ten sixty M G पर है, zinc sulphate sixty six M G, folic acid five M G, methylcobalamin fifteen hundred M C G, pyridoxine hydrochloride one point five M G पर है, lycopene six percent U S P four M G पर है, सेलेनियम टू हंड्रेड एम सी जी और लास्ट इस दवा का कंटेंट है लीवोकार्निटिन जो कि फिफ्टी एम जी पर है। इसके एक पूरे पैक की कीमत होती है eleven hundred fifty one rupees. Eleven hundred fifty one rupees में आप चाहें तो इसे मेडिकल स्टोर या डिस्काउंट पर ऑनलाइन से परचेस कर सकते हैं। इस दवा को मार्केटेड किया जाता है मनीष फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। तो चलिए एक एक कर हम इस दवा के फ़ायदों के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों Clofert Max ovulation stimulants group की दवा है। इस दवा का उपयोग फीमेल इनफर्टिलिटी या महिला बांझपन में किया जाता है जो प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाती हैं। यह दवा महिलाओं में प्रजनन क्षमता में सुधार कर और उसे प्रजनन क्षमता को बढ़ाने का कार्य करती है। साथ ही क्लोफर्ट मैक्स ओवरी से हेल्दी एग के प्रोडक्शन को बढ़ा देती है ताकि प्रेगनेंसी कंसीव करने में ज़्यादा समस्या ना आए। ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ दवा प्रेगनेंसी के चांसेस को बढ़ा देती है और महिला बांझपन में इस्तेमाल की जाती है। इस दवा को पुरुषों में भी दिया जाता है ताकि लो स्पर्म काउंट को बढ़ाया जा सके। इस दवा के कुछ साइड इफेक्ट भी हैं जो कि हर कंडीशन में नहीं होते हैं, माइनर कंडीशन में होते हैं, जैसे कि पसीना आना, पेट से जुड़ी परेशानी होना, उल्टी होना, सिर दर्द की समस्या होना, स्तन कोमलता, त्वचा का लाल होना जैसी समस्या हो सकती है। इस दवा के डोज के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों इस दवा के जो डोसेज हैं आप अपने जितना डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही लें उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेहतर रहेगा। साथ ही इस दवा में जो वाइट वाली टैबलेट है वहाँ क्लोमिफिन सिट्रेट की है जो कि 25 टैबलेट हैं, और साथ ही जो ब्राउन टैबलेट है वहाँ antioxidant, multi vitamin, amino acid और मिनरल्स की हैं। और दोस्तों जब आप इस दवा का डोज लेते हैं तब आपको टाइम फिक्स रखना है ताकि आपको दवा का रिजल्ट अच्छा मिल सके। आप जो क्लोमिफिन सिट्रेट टैबलेट है उसे खाना खाने के पहले या खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, और ये जो मल्टीविटामिन टैबलेट है तो इसे भी आप खाना खाने के बाद ले सकते हैं। तो बेहतर यही रहेगा आप खाना खाने के बाद लें, उस अनुसार इस दवा का आप सेवन कर सकते हैं। अगर आपकी पहले से अन्य कोई समस्या हो या कोई दवाइयाँ चल रही हो तो उस बारे में डॉक्टर को बताना बहुत ज़रूरी होता है, तो इस बारे में भी डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा। होप आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको इस दवा से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना हो तो comment के माध्यम से ज़रूर पूछिएगा, आपके क्वेश्चन का हम जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। इस चैनल का उद्देश्य आपको दवाइयों के बारे में जानकारी प्रोवाइड करना है। अगर आपको रोजाना ऐसी ही दवाइयों से जुड़ी जानकारी पसंद आती हो तो आप चैनल को Subscribe करके अपना प्यार और Support दे सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।